Hello friends, सागत हापका Let's Clear Up है आज समय पर बात करेंगे सीटेट के जो डिजीज के questions important आ रहा हैं जदा-जदा repeat हो रहे हैं आपके dyslexia, dyspraxia, dyscalculia and dysgraphia और साथ में ये द्रिस स्थानिक संगठन विकलांगता जिसको visual special organization disability कहते हैं यहां से questions आपके most of the questions यहीं से भी आते हैं स्केलांट डिजीज के questions नहीं आते हैं हाँ दो-चार questions आ जाते हैं जैसे mosquito वगएरा से questions आपके हो गए malaria वगएरा से वो जो है next question में आपको करा देंगे इसके फ़हले कुछ वीडियो आपकी आ चुके हैं इविया से related folk and classical dance की वीडियो आई हैं सेल्टर से related वीडियो आई हैं तो वो सारी चीज़ें आपको चैनल पर मिल जाए कर डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं साथी टेलीग्राम कुरूप जोईन कर लिजीए पीडियो आपको टेलीग्राम में मिलेगी देखें डिस्क लेक्सिया आपको बताया जा रहा है एक condition है जहां पर reading difficult तो यहां पर keyword आप बना सकते हैं पढ़ने की जो दिक्कते होती हैं वो जो है डिस्लेक्सिया में होने वाली है यहां पर एक brain की photo देख सकते हैं तो यहां पर आपको एक question यह भी बन सकता है कि left brain में आपको दिक्कत आएगी ठीक है which part of the brain is affected by this dyslexia तो यहां पर आपको question हो जाएगा left brain जोसको की buying तरफ कहा जाता है है न बाई तरफ of the brain तो यहां पर आप देख सकते हैं photo बच्चा जो है चिला रहा है पढ़ने में यहां पर देखे कुछ और भी symptoms इसके हैं देख लेते हैं create difficulty with other skills अचे जो spelling करने में या लिखने में पढ़ने में writing में भी आपको दिक्कत हो जाती है people sometimes believe करते हैं कि visual issues है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है watching letters में symptoms क्या होता है delay in a speech बोलने में जो हैं आपर समस्या होती है recalling में चीज़ें दिक्कत होती है और naming letters में name करने में दिक्कत होती है बार-बार दोराने में numbers and colors को पैचानने में भी दिक्कत होती है और misspelling words को misspell कर जाते हैं spelling session नहीं पढ़ पाते है देखे इसमें तीन प्राइट के dyslexia होती है primary, secondary and trauma disease primary क्या होते हैं common type होते हैं जिसमें आपको dysfunction देखने को मिलेगा left side of the brain जैसे हमने आपको बताया तो brain के left side में आपको यहाँ पे देखने को दिक्कत मिलेगा remains unchanged with age के साथ जो है यह हमेशा ऐसे ही रह जाता है secondary or development dyslexia क्या है यह है developmental this type caused by problems with brain development during early stages and fertile development जब आपका brain develop होता है starting में तभी यह दिक्कत आ जाती है आपको तब जो है यह चीज़ें हो जाती है secondary हो गया trauma dyslexia की बात करें this type of usually occurs after some form of brain trauma injury होने के कारण जो है आपको reading और writing में दिक्कत होने लगती है तो यह सारी जो दिक्कते हैं यह dyslexia में आपकी होती है और keyword आपको याद कर लेना है पढ़ने में और यहाँ पर वरतनी में लेखन में आपको दिक्कत होने लगती है दूसरी चीज़ आ जाती है dyspraxia dyspraxia आप फोटो से image से थोड़ा साब relate करिएगा जब आपके question आए कि dyspraxia होता क्या तो आपको यह फोटो आपके दिमाग में होना चाहिए कि यह जो बच्चा है इसको बैठने में कहीं न कहीं दिक्कत हो रही है मनला physically कहीं न कहीं जो है दिक्कत हो रही है और summer way कठिनाईया हो जाती है dress नहीं पाहन पाते हैं जैसे दवड़ना नहीं पाते हैं खूलना के खूदना और खेलने में भी दिक्कत हो जाती है अगर हम चोटे चीज़ों की बात कहते हैं तो पैंसिल को पकड़ नहीं पाते हैं रिक्त स्थान जो है छोड़ देते हैं जादा से जादा अच्छर को मैच नहीं करा पाते हैं अगर इस line में लिखना है तो एक अच्छर उपर लिखेंगे एक अच्छर नीचे लिखेंगे फिर उपर फिर नीचे या एक तरीके एक सीक्वेंस मैंने लिख पाएंगे कोई छोटा कोई बड़ा लिखेंगे तो यह डिफ्लेक्शन हो जाती है इसमें ठीक है तो यह आपको समझ के रखना है मेमोरी डिफकल्टीज में होती है ठीक है यह सारी चीज़ें जो है कंसंट्रेशन में दिक्कत होती है यह डिस्प्रक्सिय में आपको देखने को मिल जाती है फिर आगे चलते हैं हम डिसकल्कुलिया देखिए कल्कुलिया से आपको यहाँ पर एक कीवर्ड बना लेना है जैसे हम आपको बताते चलना है कीवर्ड किया निकल किया रहा है कल्कुलिया मीन से हम पर कहीं कंगुलेसन से रिलेटर दिक्कत आ रही है कल्कुलेसन एक कीवर्ड आपको बना लिजए जैसे गिंती देख सकते हैं करम कहा साथ आगे पीछे नीगेटिव करने में कच्छिना आही आसानी से जगा खो देते हैं, मतलब जहाँ पर लिखा है, फिर आप नहीं लिखके स्पेस छोड़ के कहीं और चले जाते हैं, संख्यानात्मक निर्देसों का पालन करने में कचिनाई होती है, दो-तीन आदी गिनने में कचिनाई होती है, योग की गणना नहीं कर पाते, जोड नहीं पाते हैं गुड़क नहीं कर पाते हैं गदी समय चीजों को आप जब जोड़ घटाओं नहीं कर पाएंगे तो फिर formula वाली चीज़ा करना थोड़ा मुस्किली हो जाता है जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर तीन दो छे रही हैं ग्राफ मतलब कोई चीज़ बनाना तो कीवर्ड आप यहाँ पर पकड़ लीजिए कोई चीज़ फ्रेम करना कोई चीज़ बनाना है न यह जो है आपका कीवर्ड हो जाएगा अब यहाँ पर चलिए बात कर लेते हैं इन एबिलिटी टू राइट लिखने में दिक्कत characterized by the ill-elisable handwriting सही नहीं होती है चीज़ों को graph नहीं कर पाते हैं same as उतार नहीं पाते हैं copy करने में इनको दिक्कत होती है dysgraphy is a learning disability characterized by writing difficulties such as impaired handwriting, poor spelling and problem selecting correct words को ढूण नहीं पाते हैं ठीक है यह children's और adults दोने में हो सकती है ति यह question आ सकता है कि क्या यह किसको effect करता है children को करता है या आपको adults को करता है तो इस question में आपको दोनों both का option आपे select करना होगा देखें इंदी में भी है लिखने में आज समर्थता होती है असपस्ट लिखावट नहीं कर पाते हैं विचारों को लेखने परेशानी की विशेस्ता भी हो जाती है तो अकर common causes की बात करें is not always related to underlying conditions इसमें physical tremor हो सकते हैं और head injury or trauma भी आपका हो सकता है इस कारणों से भी dysgraphia तो आपको मोटा मटा चीज़े हैं पर पता लग गया और फिर पाचवे ही चलते हैं आपर जो last है मारा वो है visual special deficit ठीक है तो visual special deficit जो होता है आपको inability to interpret चीज़ों को समझ नहीं पाते, organize नहीं कर पाते, synthesize नहीं कर पाते, यह चीज़ें जो है visual message in absence of visual impairment यहाँ पर देखने की जो है, देख के कोई काम करने की चीज़ें आ रही है, और ना देख के करने की दिक्कते यहाँ पर आ रही है, ठीक है, student says poor handwriting and artwork, art बना नहीं पाते हैं चीज़ों को ठीक है, जैसे कि आप यहाँ यहाँ पर फोटो देख सकते हैं, यह अगर फोटो है, तो अगर जो यहाँ पर visual special deficit वाला इंसान है या बच्चा है, तो वो जो है इस तरीके से चीज़ों को यहाँ पर compare करेगा, as it is चीज़ें नहीं यहाँ पर match करा पाएगा, ठीक है, keyword आपको पकड़ना है कि students mapping, graphing, graphing वाली चीज़ें हैं, तो weak होती है, students consistently uses a finger to keep his replace from reading, writing, अगर read, write कर रहा है बुक को, तो वो चीज़ें किताब की graph को, lineों को नहीं समझ पाता है, हम कहाँ पर थे, क्या पढ़ रहे थे, क्योंकि जो line है, आपकी as एक ही color में लिखी होती है, एक ही sequence में होती है, तो वहाँ पर द दिये हुआ है, हमने highlight कर दिये हैं, जो most important keywords थे, उसको हमने highlight कर दिये हैं, जिससे आपको दिक्कत ना हो, और exam में कुछ इसी तरीके की keywords पूछे जाते हैं, ठीक है, तो यह आपका पाच्वा होगा है, visual special deficit, तो I hope आपको पाच्वों चीज़ें हाँ पर समझ में आ गई होगी ठीक है, चैनल पर नए है, सब्सक्राइब कर दीज़ेगा, वीडियो को share कर दीज़ेगा, क्योंकि एक तरीके से जीके का ही, यह question हो जाता है, section हो जाता है, seated के लिए तो आवसिक है, यूपिटेट के लिए भी आवसिक हो जाता है, के विएस के लिए भी आवसिक हो जाता है तो इसको सेयर कर दीजेगे ज़्यादा ज़्यादा और फिर मिलते है नेक्स वीडियो पर, thanks for watching